नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rahul Sagar है और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel study with Rahul Sagar में। आज हम आपको जो टॉपिक के बारे में बताने जा रहे हैं वो है 103वां samvidhan sansodhan, या जिसे हम इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का जो 10% aarakshan की जो अभी डिसीज़न लिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, उसे जो बरकरार रखा है उसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में। वो क्या था, 103वां samvidhan sansodhan क्या है और जो 10%reservation है किसके लिए, जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन वाले, ई डब्ल्यू एस जिसे कहते हैं वो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। स्टार्ट करने से पहले आ, मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इस चैनल पर इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। 103 constitution amendment, 103वां जो samvidhan sansodhan है वो क्या है, ठीक, आ, उसके बारे में आज हम जान लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। 103वां samvidhan sansodhan अधिनियम 2019 ई डब्ल्यू एस या स्वर्ण या सामान्य वर्ग को जो aarakshan है उसके बारे में आज हम जानकारी देने वाले हैं। 103वां संशोधन अधिनियम, 103वां संशोधन अधिनियम, आ, इस अधिनियम में 103वें samvidhan sansodhan में भारत के, भारत सरकार ने सामान्य वर्ग के गरीबों को 10% aarakshan दिया, जिसे भारतीय संसद ने आठ व नौ जनवरी को, आठ व नौ जनवरी 2019 को 124वें संवैधानिक संशोधन विधेयक को पारित किया और 12 जनवरी 2019 को राष्ट्रपति ने इसे स्वीकृति दे दी। मतलब 12 जनवरी को क्या कर दिया, राष्ट्रपति ने इस पर हस्ताक्षर करके इस samvidhan sansodhan अधिनियम को बना दिया। ठीक, 14 जनवरी 2019 के गजट नोटिफिकेशन के बाद 103वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के रूप में इसे जाना जाने लगा। आ, इस, आ, इस टॉपिक में क्या महत्वपूर्ण बातें हैं, इसमें है एक तो एक सौ तीनवां samvidhan sansodhan में, मतलब जो samvidhan sansodhan है इसमें क्या है, सामान्य वर्ग के गरीबों को 10% reservation है। क्या है, सामान्य वर्ग के गरीबों को 10% reservation है। और उसके बाद आ, जो इस, इस samvidhan sansodhan अधिनियम को आ, भारतीय संसद में 8 व 9 जनवरी को, भारतीय संसद में कब पास किया गया, 8 व 9 जनवरी 2019 को, और एक सौ चौबीसवां संवैधानिक संशोधन इसे कहा जाता है। एक सौ चौबीस, एक सौ चौबीसवें samvidhan sansodhan, एक सौ संवैधानिक संशोधन विधेयक, इस samvidhan sansodhan विधेयक अलग होता है और samvidhan sansodhan अधिनियम अलग होता है। ठीक, अब इसके बाद 12 जनवरी 2019 को राष्ट्रपति ने इस पर हस्ताक्षर कर दिए, इसे मंजूरी दे दी थी। कब, 12 जनवरी 2019 को इसे राष्ट्रपति ने इसे स्वीकृति दे दी। ठीक, और इसके बाद 14 जनवरी 2019 के गजट नोटिफिकेशन के बाद इसे 103वां samvidhan sansodhan अधिनियम 2019 के रूप में इसे जाना जाने लगा। ठीक, अब हाँ, अब जान लेते हैं कि ये जो 103वां samvidhan sansodhan है इसके लाभ जो है वो किस कैटेगरी को मिलने वाले हैं और कितना मिलने वाला है और किन चीज़ों में मिलने वाला है। इस samvidhan sansodhan के द्वारा जो सरकारी नौकरियों और शिक्षण संस्थानों में सामान्य वर्ग के गरीबों के लिए 10% aarakshan का प्रावधान किया गया है। और इस samvidhan sansodhan के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 15 और 16 को संशोधित किया गया है।
क्या किया गया है? आ, इस samvidhan sansodhan में जो सरकारी नौकरियाँ, जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं और जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस है, उसमें क्या होगा, 10% reservation होगा जनरल कैटेगरी के जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के अंतर्गत आते हैं। कौन? आ, सामान्य वर्ग के जो गरीब हैं, मतलब जो जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं उनमें जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है उनके लिए 10% reservation होगा। किस चीज़ में? सरकारी नौकरियों में और आ, आ, शिक्षण संस्थानों में। शिक्षण संस्थान मतलब एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, उनमें क्या होगा, उनमें सीट्स वगैरह जो हैं उनके लिए 10% रिजर्व होगी। ठीक, अब चलते हैं, अब बात करते हैं सवर्णों को aarakshan देने के लिए जो निर्धारित प्रमुख मापदंड हैं वो क्या-क्या है। मतलब आप किस बेस पर, आ, मतलब क्या, आ, मतलब क्या कंडीशंस होगी जिनको, जिन लोगों को, जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं जिनको ये 10% reservation जो है वो मिलने वाला है। तो चलिए आ, ये बताते हैं। आ, पहले तो परिवार की सालाना आमदनी 8 लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए और फिलहाल इस पर विचार भी चल रहा है, हालाँकि इस पर विचार भी चल रहा है, आ, लेकिन जो परिवार की जो सालाना आमदनी है वो 8 लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। 8 लाख आमदनी है अगर किसी परिवार की, आ, 8 लाख से 8 लाख है तो मिल जाएगा, 8 लाख से अधिक भी है तो उस, आ, उस जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन, आ, उनको मिल जाएगा। बट 8 लाख रुपए से अगर किसी व्यक्ति की अधिक आय है तो उसको ये जो लाभ है 10% reservation का वो नहीं मिलने वाला। ठीक, जो व्यक्ति सामान्य वर्ग के सामान्य वर्ग aarakshan का लाभ लेना चाहता है उसके पास 5 एकड़ से अधिक कृषि भूमि नहीं होनी चाहिए और आवेदनकर्ता के पास 1000 वर्ग फीट से बड़ा फ्लैट नहीं होना चाहिए और म्यूनसिपालिटी एरिया में 100 गज से बड़ा घर नहीं होना चाहिए और नॉन नोटिफाइड म्यूनसिपालिटी में 200 गज से बड़ा घर ना हो। क्या क्या हो, कंडीशन क्या क्या है इसमें? एक तो 8 लाख रुपए से इसकी अधिक आमदनी नहीं होनी चाहिए, सालाना आमदनी नहीं होनी चाहिए 8 लाख रुपए से अधिक, ठीक। और दूसरा है उसके पास 5 एकड़ से अधिक कृषि भूमि नहीं होनी चाहिए, ठीक, 5 एकड़ से अधिक कृषि भूमि नहीं होनी चाहिए। और जो आवेदन करता है इसका इकोनॉमिकल इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के जो 10% रिजर्व को लेना चाहता है, रिजर्वेशन को लेना चाहता है, वो उसके पास क्या है, 1000 वर्ग से 1000 वर्ग फीट से बड़ा फ्लैट नहीं होना चाहिए। क्या नहीं होना चाहिए? 1000 वर्ग फीट से बड़ा फ्लैट भी नहीं होना चाहिए। और म्यूनसिपालिटी एरिया में तो आपके पास 100 गज से बड़ा घर नहीं होना चाहिए, 100 गज से बड़ा घर भी नहीं होना चाहिए, ठीक। और नॉन नोटिफाइड म्यूनसिपालिटी में 200 गज से बड़ा घर नहीं होना चाहिए, 200 गज से बड़ा घर भी नहीं होना चाहिए। अगर आप इस इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए जो 10% reservation किया गया है उसका आप लाभ लेना चाहते हैं तो आपके पास 200 गज से बड़ा घर ना होना चाहिए और 100 गज से बड़ा घर नहीं होना चाहिए म्यूनसिपालिटी एरिया में। और नॉन नोटिफाइड म्यूनसिपालिटी एरिया में क्या होना चाहिए, 200 गज से बड़ा घर नहीं होना चाहिए, 1000 वर्ग फीट से बड़ा फ्लैट नहीं होना चाहिए और 5 एकड़ से अधिक कृषि भूमि नहीं होनी चाहिए और 8 लाख रुपए से अधिक क्या है सालाना आमदनी नहीं होनी चाहिए, ठीक। अब क्या है, अब जो है 103वें samvidhan sansodhan में अपवाद क्या थे, इसके बारे में जान लेते हैं। राज्य अपनी मर्जी से सामान्य वर्ग के आने वाले आर्थिक लोगों का पैमाना तय कर सकते हैं। राज्य अपनी मर्जी से सामान्य वर्ग में आने वाले आर्थिक लोगों का पैमाना तय कर सकते हैं और आरक्षण केवल केंद्र सरकार की नौकरियों और संस्थानों में ही लागू होगा, लागू नहीं होगा। यह सभी राज्य सरकार और केंद्र सरकार की संस्थाओं में लागू किया जाएगा। आ, क्या कहा गया है, राज्य जो है अपनी मर्जी से सामान्य वर्ग के अप आने सामान्य वर्ग में आने वाले आर्थिक लोगों का पैमाना तय कर सकता है। मतलब जो राज्य है जो राज्य है वो क्या तय कर सकता है कि वो आ, कौन लोग किस इस कैटेगरी के अंतर्गत आ सकते हैं, कौन लोगों को आ, ये जो अभी जो मैंने कुछ कंडीशंस बताई हैं, जैसे आठ लाख रुपए का आठ लाख रुपए तक की सालाना आमदनी होनी चाहिए और कुछ फ्लैट्स वगैरह के बारे में बताई हैं, जो कंडीशन बताई हैं, इनमें जो है राज्य जो है अपनी मर्जी से तय कर सकते हैं कि जो ये जो कि कौन लोग जनरल कैटेगरी के इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में आने वाले हैं। ठीक, अब यह आरक्षण केवल केंद्र सरकार की नौकरियों में नहीं बल्कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों की जो सरकारी नौकरियाँ हैं उनमें जो है और जो शिक्षण संस्थान है उनमें क्या है ten percent ten percent reservation मिलेगा किसको, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को जो जनरल कैटेगरी का है। ठीक, अब मान अब अब बात कर लेते हैं ये विवाद क्या था, ये जो वन ज़ीरो थ्री जो samvidhan sansodhan है इसका विवाद क्या था। आ, इसके बारे में बात करें तो इस संबंध में दायर याचिकाओं में 103वें samvidhan sansodhan अधिनियम 2019 की संवैधानिक वैधता को चुनौती दी है। और आ, पता है, जैसा कि पता है, इसी samvidhan sansodhan के माध्यम से भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 और 16 में खंड 6 शामिल किया गया। आ, क्या किया गया, एक सौ एक सौ तीनवें samvidhan sansodhan में क्या किया गया था। आ, जैसे मैंने पहले बताया कि क्या कौन से संविधान को कौन से संविधान को संशोधित किया गया है, पंद्रह और सोलह को, पंद्रह और पंद्रह और सोलह संविधान को पंद्रह और सोलह <coughs> आर्टिकल पंद्रह और सोलह को संशोधित किया गया है। कौन कौन से आर्टिकल्स को, पंद्रह और सोलह, एक सेकेंड रुकिए, पंद्रह और सोलह जो आर्टिकल है हमारे इंडियन constitution का उसमें संशोधन किया गया है। और इस संशोधन के माध्यम से क्या किया गया है, फिफ्टींथ, ये जो है फिफ्टींथ कौन से आर्टिकल्स को जोड़ा गया है, तो इसमें पंद्रह और सोलह में samvidhan sansodhan किया गया, पंद्रह और सोलह में आर्टिकल में संशोधन किया गया है और इसमें पंद्रह सिक्स और सोलह सबसेक्शन सिक्स को जोड़ा गया है आर्टिकल। ठीक, इसमें कौन सा आर्टिकल जोड़ा गया है, फिफ्टीन फिफ्टीन सब सबसेक्शन सिक्स और सिक्सटीन सबसेक्शन सिक्स को जोड़ा गया है। ठीक है, इस मामले की सुनवाई करते हुए न्यायमूर्ति एस ए बोबडे की अध्यक्षता वाली तीन न्यायाधीशों की खंडपीठ ने इकतीस जुलाई 2019 को अपना निर्णय सुरक्षित रखा था। इस मामले की जो सुनवाई की थी वो किस न्यायमूर्ति ने की थी, वो थे एस ए बोबडे।
उनकी अध्यक्षता में तीन न्यायाधीशों की खंडपीठ ने 31 जुलाई 2019 को इस निर्णय को सुरक्षित रखा था। यह निर्णय दिया गया था 10% reservation वाला। ठीक, अब बात कर लेते हैं याचिकाकर्ताओं के जो अब ये जो याचिका करता थे, जो अब अभी जो हाल फिलहाल में जो मैटर उभर कर आया है उसमें जो याचिकाएँ दी गई थी उन याचिकाकर्ताओं के जो तर्क थे वो क्या थे। याचिकाकर्ताओं ने अपनी याचिका में तर्क दिया था कि 103वां samvidhan sansodhan स्पष्ट तौर पर अधिकाधिक अल्ट्रा वायरस है क्योंकि यह संविधान के मूल ढांचे में बदलाव करता है। और याचिका में कहा गया था कि यह samvidhan sansodhan वर्ष उन्नीस सौ बानवे में इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ मामले में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के विपरीत है, जिसमें न्यायालय ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि पिछड़े वर्ग का निर्धारण केवल आर्थिक कसौटी के संदर्भ में नहीं किया जा सकता। याचिकाकर्ताओं का एक मुख्य तर्क यह भी था कि सरकार द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए लागू किए गए आरक्षण के प्रावधान सर्वोच्च न्यायालय द्वारा लागू की गई 50% की सीमा का उल्लंघन करते हैं और एस सी, एस टी और ओ बी सी वर्ग को पहले से ही क्रम से पंद्रह प्रतिशत, सेवन पॉइंट फाइव प्रतिशत और सत्ताईस प्रतिशत की दर से आरक्षण दिया जा चुका है। ठीक, इन याचिकाकर्ताओं के तर्क क्या थे? आ, इन्होंने कहा था कि आ, एक तो हमारे माननीय सुप्रीम कोर्ट ने 50% जो रिजर्वेशन की सीमा थी वो लागू कर दी थी। वो, वो कहते हैं कि इस सीमा को जो है इसका उल्लंघन करता है। और ये जो इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ मामला था, इंदिरा साहनी बनाम संघ मामला जो था इसके विपरीत भी है। ये जो इंदिरा साहनी, इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ मामले में सर्वोच्च न्यायालय में द्वारा, सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिए गए निर्णय के विपरीत है, जिसमें न्यायालय ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि पिछड़े वर्ग का जो निर्धारण है वो केवल आर्थिक कसौटी के संदर्भ में नहीं किया जा सकता है। मतलब वो इकोनॉमिक ऐसा नहीं है कि जो आ, जो पिछड़े वर्ग का जो निर्धारण है वो केवल ऐसा नहीं है कि आर्थिक इकोनॉमिकल कंडीशन के बेस पर ही किया जाएगा। ठीक, अब बात कर लेते हैं फैसला। उच्चतम न्यायालय की जो पाँच न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ ने 7 नवंबर 2022 तीन दो के बहुमत से 103वें samvidhan sansodhan की वैधता बरकरार रखी है। आ, सात नवंबर को जब इन याचिकाकर्ताओं का फैसला आया, आ, मतलब इन इनके आ, जब इस इस मुद्दे पर जब फैसला आया तो उच्चतम न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट है उसकी पाँच न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ ने सात नवंबर 2022 को तीन दो के बहुमत से एक सौ तीनवें samvidhan sansodhan की वैधता को बरकरार रखा है। उच्च न्यायालय ने ये कहा है, उच्च न्यायालय ने जो है इस मामले की सुनवाई के लिए पाँच न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ का गठन किया था और सात नवंबर 2022 को तीन दो के बहुमत से एक सौ तीनवें samvidhan sansodhan की वैधता को बरकरार रखा है। मतलब उसमें पाँच न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ थी, जिनमें से तीन फेवर में, जो तीन न्यायाधीश थे वो फेवर में रहे हैं इस फैसले के और दो थे, दो इसके खिलाफ थे, जिसमें दाखिलों, जिसमें दाखिलों और सरकारी नौकरी में आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए दस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान है।
न्यायाधीश दिनेश माहेश्वरी, न्यायाधीश बेला त्रिवेदी और न्यायाधीश जे बी पारदीवाला ने अधिनियम के पक्ष में राय दी है। आ, कौन इस इस कौन कौन जो थे वो इस अधिनियम के पक्ष में थे? एक तो न्यायाधीश एक थे, एक सेकेंड ब्लैक पेन, एक तो थे न्यायाधीश दिनेश माहेश्वरी और दूसरे थे न्यायाधीश बेला त्रिवेदी और तीसरे थे न्यायाधीश जे बी पारदीवाला ने अधिनियम के पक्ष में, इस अधिनियम के पक्ष में राय दी है। जबकि न्यायमूर्ति एस रविंद्र भट्ट ने कानून को भेदभावपूर्ण और बुनियादी ढांचे का उल्लंघन बताते हुए इस कानून को, न्यायमूर्ति एस रविंद्र भट्ट ने कानून को भेदभावपूर्ण और बुनियादी ढांचे का उल्लंघन बताते हुए इस पर असहमति व्यक्त की है। किसने? एक तो न्यायमूर्ति एस रविंद्र भट्ट ने इसको भेदभावपूर्ण बताया है और इस पर असहमति, इस पर असहमति व्यक्त की है। और जो प्रधान न्यायाधीश यू यू ललित थे, <clears throat> प्रधान न्यायाधीश यू यू ललित थे, उन्होंने भी एस रविंद्र भट्ट की राय का समर्थन किया है। उन्होंने भी क्या था इनका, उन्होंने इस, इस samvidhan sansodhan को संविधान के विपरीत बताया है। बट बहुमत था इस फैसले के संदर्भ में, तो ये जो, ये जो 10%reservation है वो बरकरार रहेगा अब फॉर जनरल कैटेगरी के लिए, जनरल कैटेगरी के जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है उसके लिए। ठीक, अब बात कर लेते हैं फैसला क्या था। न्यायमूर्ति त्रिवेदी ने फैसला सुनाया कि आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग को टेन, 10% आरक्षण दिए जाने संबंधी कानून भेदभावपूर्ण नहीं है। जो न्यायमूर्ति त्रिवेदी हैं उन्होंने फैसला क्या दिया है कि ये जो, ये जो फैसला है, ये जो आरक्षण है, ये भेदभावपूर्ण नहीं है, ये भेदभावपूर्ण नहीं है। न्यायमूर्ति माहेश्वरी ने कहा कि आर्थिक मानदंड को ध्यान में रखते हुए आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग को आरक्षण देने संबंधी, आरक्षण देने संबंधी कानून बुनियादी ढांचे का समानता संहिता उल्ल-, सही, समानता संहिता का उल्लंघन नहीं करता है। उनका कहना था कि इस प्रावधान में 50% से अधिक आरक्षण देने की सीमा के किसी प्रावधान को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। और जनवरी 2019 में संसद ने 103वें samvidhan sansodhan को मंजूरी दी थी इसी बेस पर। ठीक, अब बदलाव की बात करें तो बदलाव तो मैंने बता दिया है जैसे आपको कि 15 और 16 आर्टिकल में संशोधन किया गया था और फिफ्टीन सिक्स, फिफ्टीन, एक सेकेंड, एक तो आ, ये था क्या 15 सबसेक्शन 6 और आर्टिकल 16 सबसेक्शन 6 को सम्मिलित किया गया है ताकि अनारक्षित वर्ग के आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों को आरक्षण का लाभ प्रदान किया जा सके। ठीक है, हाँ, कौन से आर्टिकल्स को जोड़ा गया है? आर्टिकल 15 सबसेक्शन 6 और आर्टिकल 16 सबसेक्शन 6 को जोड़ा गया है। ठीक, हाँ, तो I hope आपको जो आज की वीडियो है वो पसंद आई हो। आ, आप वीडियो को एंड करने से पहले आ, मेरी आपसे सभी से यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम यहाँ पर इसी तरह की वीडियोस बनाते हैं जो इन्फॉर्मेटिव होती हैं और जो जीके और करंट से रिलेटेड होती हैं।